सो Hello Namaskar Dosto, मैं हूं Manoj पटेल। हमारे YouTube channel MDM Tech2Vision में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज के वीडियो में बताऊंगा आपको BT136 जो TRIAC है, TRIAC को हम अपने ट्रांजिस्टर और मल्टीमीटर से कैसे चेक करते हैं तो दोस्तों, और इसका सिंबल के बारे में मैं बताऊंगा। तो दोस्तों ये वीडियो आप लास्ट तक देखते रहिए। दोस्तों हमारा ये TRIAC का सिंबल है, देख लीजिए थ्री टर्मिनल है TRIAC का। और TRIAC के नाम से ही आपको पता चलेगा कि TRIAC का कैसे टर्मिनल है, कहाँ से यूज होता है। तो TRIAC का मतलब तीन टर्मिनल और एसी का मतलब एसी पे वो वर्क करता है। इसका प्रिंसिपल एसी पे वर्क करता है। TRIAC का तीन टर्मिनल होता है, जैसे MT1, MT2 और गेट, ये तीन टर्मिनल है। तो TRIAC का यूज हम देखेंगे तो TRIAC का यूज हम अपने घर पे जो फैन आता है, फैन रेगुलेटर में जो मोटर आती है, मोटर में यूज होता है। बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज के मोटर को कंट्रोल करने के लिए यूज होता है। और छोटे बड़े जो अपने कूलर होते हैं, कूलर में भी TRIAC का यूज होता है। तो TRIAC को ऐसा है, यहाँ से हम गेट से नेगेटिव या पॉजिटिव सिग्नल देते हैं, तो सिग्नल से अपने दो तरफ करंट फ्लो होता है, जैसे MT1 और MT2 पे दोनों करंट पे फ्लो होता है। तो दोस्तों तो दोस्तों यहाँ से करंट, यहाँ से इनपुट देंगे तो करंट पे पॉजिटिव या नेगेटिव पे फ्लो होता है सिग्नल। तो इसको देखेंगे MT1, तो MT1 terminal एक होता है, MT2 terminal होता है। और यहाँ पे सिग्नल देने के लिए, गेट पल्स देने के लिए एक सिग्नल का टर्मिनल गेट है। तो दोस्तों ये अपना सिंबल देख लीजिए, कुछ ऐसी तरह से होता है। गेट यहाँ से पल्स देने के लिए गेट का सिंबल इधर से होता है, वही नीचे वाला MT1 है और ये हमारा MT2 है। तो ये कोई भी एसी डिवाइस जैसे मोटर को कंट्रोल करने के लिए हम TRIAC का यूज़ करते हैं। जैसे अपना जो घर पे जो फैन रेगुलेटर होता है, जो फैन रेगुलेटर में TRIAC का यूज़ करके हम फैन रेगुलेटर का जो मोटर स्पीड वन टू थ्री ऐसे चेंज कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अभी मैं बताऊंगा आपको मल्टीमीटर से अपने TRIAC को कैसे चेक करते हैं। दोस्तों अभी हम बताएंगे आपको मल्टीमीटर से TRIAC को कैसे चेक करते हैं, जैसे फॉल्ट है, शॉर्ट हो गया, लीकेज हो गया है। तो दोस्तों मैं पहले बताऊंगा आपको TRIAC, देख लीजिए इधर ये TRIAC है हमारा BT136, ये हमारा TRIAC है। तो दोस्तों ये TRIAC का तीन टर्मिनल है, जैसे तीन टर्मिनल है। तो दोस्तों हम लेंगे हमारा एक BT136 triac है। TRIAC का देख लीजिए, इसका तीन टर्मिनल है, M T one, M T two और gate, M T one, M T two और गेट, थ्री टर्मिनल है। और ये पीछे वाला भाग है जो बॉडी का, वो एम टी टू के साथ शॉर्टिंग है। देख लीजिए मल्टीमीटर पे, ये मल्टीमीटर पे शॉर्टिंग है, देख लीजिए। अभी आपको TRIAC को चेक करना है तो मल्टीमीटर को बजर पी बजर की रेंज पे और डायोड की रेंज में आप चेक कर सकते हो दोनों पे। ये डायोड की रेंज है मल्टीमीटर की और ये हमारे बजर की रेंज है। तो दोस्तों बजर की रेंज में हम चेक करेंगे। तो ये बॉडी है, बॉडी एम टी टू पे ये शॉर्टिंग है, देख लीजिए आप। तो दोस्तों पहला terminal M T one, M T two और गेट, तो इसका तीन टर्मिनल है। दोस्तों अब हम चेक करेंगे एम टी वन और एम टी टू के बीच में। तो ये हमारा एम टी वन और एम टी टू, तो दोनों के बीच में रीडिंग शो नहीं कर रहा है, देख लीजिए ये रीडिंग शो नहीं कर रहा है। इसको टर्मिनल को हम चेंज करेंगे। इसको चेंज करने के यहाँ पे मैंने पॉजिटिव लगाया और इधर नेगेटिव लगाया। एम टी वन पे पॉजिटिव और एम टी टू पे नेगेटिव। तो देख लीजिए इधर रीडिंग शो नहीं कर रहा है। और हम देखेंगे एम टी टू और गेट के बीच में, तो ये हमारा एम टी टू है और गेट के बीच में कुछ रीडिंग शो नहीं कर रहा है। और देखेंगे बाद में एम टी टू पे हमने प्लस प्लस लगाया मल्टी का टर्मिनल और गेट पे नेगेटिव लगाया, तो भी शो नहीं कर रहा है। देख लीजिए एम टी वन और एम टी टू पे लगाया हमने टर्मिनल मल्टी में तो भी शो नहीं कर रहा है। इसको प्रॉप चेंज किया तो भी एम टी वन और एम टी टू पे शो नहीं कर रहा है। और एम टी टू और गेट के बीच में लगाया तो भी शो कर नहीं रहा है। और इसका प्रॉप चेंज किया हमने तो भी यहाँ से मल्टी एम टू से गेट पे शो नहीं कर रहा है। तो देखिए देखिए अभी एम टी वन से गेट तक देखते हैं, ये, ये हमारा एम टी वन है और हमारा गेट है, तो दोनों में ये ऐसे रीडिंग बतानी चाहिए। देख लीजिए इधर हम बता रहे हैं ये हमारा शो कर रहा है कैसे, ये दिख रहे हैं नीचे M T one, M T one और गेट के बीच में शो कर रहा है। अपना एम टी वन पे नेगेटिव पॉइंट है मल्टीमीटर का और गेट पे पॉजिटिव टर्मिनल है, तो 187 रीडिंग शो कर रहा है मल्टीमीटर पे। अब इसको प्रोच चेंज करेंगे हम, मल्टीमीटर का plus terminal M M T one पे लगाएंगे और गेट पे लगाएंगे हम नेगेटिव टर्मिनल मल्टीमीटर का। देखिए इधर भी शो कर रहा है, तो ये शो कर रहा है तो सही है अपना TRIAC. कैसे कहाँ पे शो करेगा, एम टी वन और गेट के बीच में ही शो करने वाला है ये रीडिंग। जैसे रीडिंग शो करेगा तो अपना ट्रांजिस्टर सही है, लेकिन ऐसे बज, ऐसा बजर बजेगा किसी भी में तो बजर बजेगा समझो अपना ये ट्रांजिस्टर लीकेज है।
और ज़्यादा सीरी ज़्यादा रीडिंग शो कर रहा है, रीडिंग शो सब में नहीं कर रहा है, तो समझ लो ट्रांजिस्टर अपना लीकेज हो गया, अपना शॉर्ट हो गया है। तो जैसे बजर बजेगा तो शॉर्ट हो गया है, ज़्यादा रीडिंग बताएगा सब में, M T one M T two पे बताएगा, एम टी टू पे गेट पे बताएगा, तो समझ लो अपना ट्रांजिस्टर लीकेज हो गया है। तो दोस्तों तो ये हमारा ट्रांजिस्टर है। तो ट्रांजिस्टर का हमने मल्टीमीटर कैसे चेक करते हैं वो अपने हमको अपने बता दिए है। तो दोस्तों हमारा वीडियो आपको कैसा लगा है तो अपने कमेंट में कमेंट कर सकते हो, इस कुछ क्वेरी हो तो कमेंट में लिख सकते हो। दोस्तों आप हमारे वीडियो पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और अपने पास वाले बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। जैसे ही हमारी नई वीडियो टेक्नोलॉजी के रिलेटेड आए तो हम आपकी नोटिफि हमारी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।